Hello everyone, a very happy new year to all of you. जैसे कि हमने एक सीरीज शुरू की है क्वेश्चन डिस्कशंस की IIT JAM Stats को लेके, तो IIT JAM Stats में एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन Linear Algebra का भी होता है। ऑलमोस्ट 10 से ज़्यादा मार्क्स का Linear Algebra आता है और बहुत आसान भी होता है। तो मैं Linear Algebra के कुछ क्वेश्चन सोल्व करवाऊंगा, Previous Years Questions। पर मेरा टारगेट हमेशा यही रहेगा कि हम कुछ टॉपिक छोटा मोटा अगर 10-15 मिनट में हो सके तो ऐसा कोई टॉपिक करें और उस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस देखें, और आप भी फिर ट्राई करो कि उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है खुद करने की कोशिश करो। ठीक है, तो मेरा आज का टॉपिक है, सिलेबस में लिखा हुआ है ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स, और आप ये देख सकते हो कि हर साल एक क्वेश्चन, कम से कम एक क्वेश्चन, वैसे तो दो भी आए हुए हैं कई बार, एक क्वेश्चन फिक्स आता है कि मैट्रिक्स आपको दे रखा होगा, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है, और उससे रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकता है, वो कैसे भी ऑप्शन बना सकता है। तो हम क्या कर रहे हैं, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स की कुछ प्रॉपर्टीज सीख लेते हैं कि जो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होता है वो क्या खास प्रॉपर्टीज यूज करता है, और फिर उससे रिलेटेड दो तीन क्वेश्चंस करने की कोशिश करते हैं। तो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है क्या बाय डेफिनेशन? तो सबसे पहले तो सिंपल सी डेफिनेशन लिखते हैं, square matrix, square matrix A is said to be orthogonal matrix, orthogonal matrix if A transpose A is equal to identity। या इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो कि A transpose is equal to A inverse। मतलब ऐसा मैट्रिक्स जिसका ट्रांसपोज ही उसका इनवर्स है, ऐसे मैट्रिक्स को हम ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स बोलते हैं। और हम यहाँ पे बेसिकली रियल ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स को डिस्कस करेंगे। रियल से मतलब है कि मैट्रिक्स के एंट्रीज रियल नंबर है, क्योंकि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग देखा जाए ना तो सिर्फ रियल मैट्रिक्स पे ही डिस्कशन करता है वो। अब इसके कुछ प्रॉपर्टीज, सबसे पहली प्रॉपर्टी क्या है ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स की आइगन वैल्यूज को लेके? सबसे पहली प्रॉपर्टी ये बनती है कि जो इसकी आइगन वैल्यूज होती हैं उनका मॉडुलस, मतलब उनकी मॉडुलस वैल्यू हमेशा वन होती है। देखो सिंपल सा है कंसेप्ट है, हम ज़्यादा चीज़ों के प्रूफ में नहीं जाएंगे क्योंकि हम सीधा समझ लो कि कुछ क्रैश को टाइप का ही कर रहे हैं कि जल्दी जल्दी से कुछ रिजल्ट्स जो लेटेस्ट हों या हम रिकॉल करके अपना क्वेश्चन कर सकें। तो सबसे पहला रिजल्ट पता क्या है कि if lambda is eigen value of A then मोड लैम्डा इज वन, के आइगन वैल्यू कुछ भी हो सकती है, आइगन वैल्यू कॉम्प्लेक्स नंबर भी हो सकती है, रियल नंबर भी हो सकती है, पर उसका मोड हमेशा ही वन होगा। ठीक है, मोड आप समझ सकते हो, if a z is equal to a plus iota b then mod z is under root a square plus b square, मतलब this thing is always one. Second property, second property हमें ये पता है कि मैट्रिक्स का ट्रेस क्या होता है, आइगन वैल्यूज का जोड़ होता है। तो अगर मैं इस मैट्रिक्स का ट्रेस निकालूं तो आएगा summation lambda i i from one to n eigen values का जोड़। पर ट्रेस का मॉडुलस अगर लें तो आएगा mod summation i from one to n lambda i, और फिर ये इनइक्वालिटी के summation i from one to n mod अंदर ले जा सकते हैं, और फिर ऊपर वाला रिजल्ट क्या है कि हर मॉडुलस वन होता है अगर लैम्डा आइगन वैल्यू है तो, मतलब इन सब का मॉडुलस वन होगा। तो ये बना summation i from one to n one, जो कि आएगा एन। हमने क्या प्रूव किया कि अगर ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होता है तो उसका जो ट्रेस होता है वो less than equal to n होता है। मतलब ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स का ट्रेस माइनस एन और प्लस एन के बीच बीच में होता है। और एन यहाँ पे क्या है, एन है मैट्रिक्स का साइज, कि अगर अगर थ्री क्रॉस थ्री का ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है तो उसका ट्रेस माइनस थ्री और प्लस थ्री के बीच में ही कुछ होगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी, डिटर्मिनेंट का क्या लिंक होता है आइगन वैल्यूज के साथ, कि मैट्रिक्स का जो डिटर्मिनेंट होता है वो होता है आइगन वैल्यूज का प्रोडक्ट। और यहां पे अगर मैं मोड लूं तो प्रोडक्ट में मोड सीधा सीधा डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है, तो मोड जाएगा अंदर मोड लैम्डा आई, और हमें पता है मोड लैम्डा आई तो वन है, तो one into one into one क्या आएगा, वन ही आ जाएगा। तो यहां से एक नेक्स्ट रिजल्ट आया कि जो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होते हैं उनका डिटर्मिनेंट का मोड वन होता है। और इन पर्टिकुलर इन पर्टिकुलर अगर मैट्रिक्स में आप ये देख सकते हो कभी भी, अगर मैट्रिक्स की एंट्रीज इंटीजर हैं तो मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट भी इंटीजर आता है। अगर मैट्रिक्स के एंट्रीज रियल नंबर हैं तो मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट भी रियल नंबर होता है। तो हम क्योंकि रियल ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स में हैं तो मैट्रिक्स के एंट्रीज रियल नंबर है, तो in particular if A is real तो हमें पता है जो डिटर्मिनेंट होगा वो भी रियल नंबर ही होगा। और रियल नंबर में इस चीज का सोल्यूशन क्या होता है कि डिटर्मिनेंट वन आए, किसी नंबर का मोड वन हो और आप रियल नंबर में हो तो आपको क्या इंप्लाई करते हो, then, then determinant of A is one और माइनस वन। कि जो रियल ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होता है उसका डिटर्मिनेंट वन या माइनस वन में से कुछ होता है। ये सब प्रॉपर्टीज हैं ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स की। और भी प्रॉपर्टीज हैं काफ़ी अच्छी अच्छी, जैसे एक ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट, कि a two cross two orthogonal matrix, a two cross two orthogonal matrix must be one of the following, one of the cos theta minus sin theta, sin theta, cos theta, और, और cos theta, sin theta minus sin theta, cos theta for some theta belongs to real number। मतलब कि जो भी दो क्रॉस दो के ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होते हैं, इस साइज के ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होते हैं, वो इन दोनों में से ही कोई ना कोई होगा, ये इसी फॉर्म का ही बनाया गया होगा, जहां पे थीटा वेरी कर सकता है। थीटा क्या है, रियल नंबर है, मतलब ये दो मैट्रिक्स नहीं है, ये अनकाउंटेबल मैट्रिसेस हैं। आप थीटा बदलो, आप नया मैट्रिक्स बनाओ, पर एक काइंड ऑफ उसकी पैटर्न पता लग गया कि वो हमेशा दिखेगा ऐसा ही कि यहाँ पे कोस थीटा कोस थीटा होगा, यहाँ पे माइनस साइन प्लस साइन या प्लस साइन माइनस साइन, मतलब यहाँ पे दोनों पे सेम एंट्री लिखी होगी और यहाँ पे एक दूसरे का नेगेटिव लिखा होगा, अगर वो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है तो। ठीक है, हमेशा ही ऐसा होगा। जैसे आप मान लो थीटा पाई बाई टू ले लेते हो, नाइन्टी डिग्री ले लेते हो थीटा, तो ये तो हुआ कॉस नाइन्टी जीरो जीरो वन माइनस वन, तो जीरो वन माइनस वन वो एक ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है। तो ऐसा कुछ दो क्रॉस दो के जो भी ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होती हैं वो इन्हीं में से ही कोई होती है। और फिर लास्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट वो ये कि if A is a matrix in this column form, इस column one, column two, column three, column N, then, then C I transpose C J is zero, if i is not equal to j, one if i is equal to j। देखो जरा, पहले तो जो कॉलम होते हैं वो एन क्रॉस वन के मैट्रिक्स हैं, तो अगर मैं उनका ट्रांसपोज लेता हूं तो वो वन क्रॉस एन का मैट्रिक्स बना, और ये कॉलम है एन क्रॉस वन का मैट्रिक्स, तो ये मिलके क्या बनेगा, वन क्रॉस वन का मैट्रिक्स। और किसी वन क्रॉस वन के मैट्रिक्स को आप स्केलर की तरह ट्रीट कर सकते हो, तो ये एक स्केलर ही आएगा, तो या तो जीरो आएगा या वन आएगा, डिपेंड करता है कि आप सेम कॉलम यूज करते हो तो वन आएगा, अगर अलग अलग कॉलम यूज करते हो तो जीरो आएगा। जैसे अगर आप एग्जांपल से समझना चाहो तो मैं मैट्रिक्स ले लेता हूँ एक सिंपल सा, one by root two, one by root two, minus one by root two, one by root two. ये एक ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है, तो इसका कॉलम वन ये हुआ, कॉलम टू ये हुआ। अब मेरे रिजल्ट के according column one transpose column two अगर करता हूं तो कॉलम वन ट्रांसपोज क्या बनेगा, one by root two minus one by root two into column two, वो क्या है, one by root two, one by root two. आप करो प्रोडक्ट, देखो क्या आता है, one by two minus one by two zero आ गया। तो यही लिखा गया है कि अगर आप आई और जे अलग अलग यूज करते हो तो हमेशा जीरो आएगा, अगर सेम यूज करते हो तो हमेशा वन आएगा। आप करके देख लो, कॉलम वन को कॉलम वन से प्रोडक्ट करो। एक्चुअली लिखना तो ऐसा ही है, पर हो क्या रहा है, पहले ये एंट्री इससे प्रोडक्ट, ये एंट्री इससे प्रोडक्ट, हर कॉरस्पॉन्डिंग एंट्री प्रोडक्ट होती है और ऐड हो जाती है। तो अगर आप सेम कॉलम ही यूज करोगे, मतलब कॉलम की एंट्रीज को उसी कॉलम की एंट्रीज से प्रोडक्ट करके ऐड करते हो तो वन आएगा। अगर किसी कॉलम के एंट्रीज को दूसरे कॉलम के एंट्रीज से प्रोडक्ट करके ऐड करोगे तो हमेशा जीरो आएगा। ये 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 डेफिनेशन ही लिखी है, अगर आप ध्यान से देखो तो। किसी मैट्रिक्स के ट्रांसपोज को मैट्रिक्स से प्रोडक्ट करते हो तो उसकी एंट्रीज ऐसे ही बनती हैं, सी आईज का ट्रांसपोज इंटू सी जे। तो वो हमें पता है क्योंकि वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा तो जब जब सेम नहीं होगा तब तब जीरो, जब जब सेम होगा डायगोनल एंट्रीज वो बनेंगी वन। तो ये कुछ रिजल्ट्स हैं ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स को लेके कि अगर रियल, हम बेसिकली रियल ऑर्थोगोनल की बात कर रहे हैं, पर फिर भी ये सब काम करता है जो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होते हैं। अब हम कुछ Question Discuss करते हैं। मैंने लिखे हुए हैं तीन क्वेश्चन। देखो हर साल आता तो मैंने एक क्वेश्चन 2018 से लिया है, एक 19 से लिया है और एक 20 से लिया। ये तीन Question Discuss करते हैं और फिर आप उससे पीछे वाले क्वेश्चन ढूंढो या कहीं से भी ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है उनको करने की कोशिश करो। तो ये है JAM Stats का क्वेश्चन है, 2018 का है। क्वेश्चन क्या है कि मैट्रिक्स है एम, एक्स वाई जेड, जैसे मैंने अभी लिखा था ना C one C two C three, वैसा ही कुछ कि एक्स वाई जेड एक ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है और जहां पे एक्स वाई जेड क्या है वो कॉलम है, और इन एक्स वाई जेड की हेल्प से उसने नया एक मैट्रिक्स बनाया क्यू। कैसे बनाया, कह रहा है एक्स को एक्स ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई करो। अच्छा, जो मैंने रिजल्ट लिखवाया था ना उसमें मैं सी आई ट्रांसपोज को सी जे से मल्टीप्लाई करता हूं, इस वजह से ये वन क्रॉस वन का मैट्रिक्स बनता है। अगर आप सी आई को सी जे ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई करोगे तो वो एक एन क्रॉस एन का मैट्रिक्स बनेगा। तो ये जो लिखा है ना एक्स इंटू एक्स ट्रांसपोज, वैसा ही तो हो गया कि पहले कॉलम को पहले कॉलम के ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई करो तो ये एक एन क्रॉस एन का मैट्रिक्स है, ये भी एक एन क्रॉस एन का मैट्रिक्स है, तो ऐड करूंगा तो जो क्यू है वो भी एक एन क्रॉस एन का मैट्रिक्स है। और इस क्यू के बारे में पूछा हुआ है, क्या पूछा, बोलता है ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ये एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है या ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई। तो हम शुरू करते हैं पहले इक्वेशन से। बोलता है क्या ये एक स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है? तो देखो ये तो हमें साफ देख के पता लगता है कि ये नहीं है। चाहो तो आप इसका ट्रांसपोज लेके देख लो, पर नोटिस करो हमेशा A into A transpose symmetric होता है। आप किसी भी मैट्रिक्स को उसी के ट्रांसपोज से प्रोडक्ट करो तो हमेशा सिमेट्रिक मैट्रिक्स बनता है। तो मतलब ये जो पोर्शन है ना, इतना पोर्शन, ये एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ये भी एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, और दो सिमेट्रिक मैट्रिक्स ऐड करते हो तो भी वो सिमेट्रिक मैट्रिक्स ही रहता है। तो यहाँ पे एक्चुअली जो ए है, Q is a symmetric matrix, तो इस वजह से ए ऑप्शन गलत हो गई क्योंकि वो एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। आप चाहो तो ट्रांसपोज लेके चेक कर लो, आसानी है। फिर वो बोलता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, क्यू स्क्वायर क्यू आएगा। अच्छा ये चेक करो, क्यू स्क्वायर क्यू आएगा, तो हम क्यू का स्क्वायर निकालते हैं और देखते हैं वो वापस क्यू आता है या नहीं आता। तो मैं सी ऑप्शन पे काम कर रहा हूँ, क्यू स्क्वायर। क्यू का स्क्वायर का मतलब क्या हुआ कि आप क्यू को क्यू से मल्टीप्लाई करो, तो वो लिखा है X X transpose plus Y Y transpose को X X transpose plus Y Y transpose से मल्टीप्लाई करो। तो कैसे ओपन होता है, पहली टर्म पहली टर्म से, तो आएगा X X transpose into X X transpose, फिर ये उसके साथ X X transpose Y Y transpose plus Y Y transpose X X transpose plus Y Y transpose Y Y transpose, ये आया। हम्म, अब आ जाओ मेरे उसी रिजल्ट पे।
क्या था ये रिजल्ट कि किसी कॉलम के ट्रांसपोज को किसी और कॉलम से मल्टीप्लाई कर रहे हो, हम ट्रांसपोज को पहले मल्टीप्लाई कर। तो अगर आप कॉलम सेम यूज करोगे तो वन आएगा, कॉलम डिफरेंट यूज करोगे तो जीरो आएगा। तो हमने जो अभी इक्वेशन बनाई ना, वो यही सब तो है। एक्स वाई जेड क्या है? कॉलम है। तो यहाँ देखो ये मैट्रिक्स का कॉलम है और ये भी मैट्रिक्स का कॉलम है, और हमने लिखा है कि सेम कॉलम को अगर मल्टीप्लाई करते हो तो वन आता है। मतलब बीच में ये जो लिखा है ना, ये वन लिखा हुआ, वन स्केलर वन, और वन का स्केलर का तो कोई मतलब नहीं है, तो उसको मैं हटा दूं अगर, तो सीधा सीधा x इंटू एक्स ट्रांसपोज लिख सकता हूं। अब नेक्स्ट स्टेप पे आओ, प्लस डाल के यहां पे इस पे नोटिस करो, ये क्या लिखा, ये वही लिखा ना, C one transpose into C two, है ना। पहला कॉलम एक्स है, दूसरा कॉलम वाई है, तो C one transpose into C two तो जीरो आना चाहिए। तो यहां बीच में अगर मैं जीरो लिखता हूं तो ये सब का सब जीरो बन गया। यहां पे भी देखो y ट्रांसपोज इंटू एक्स क्या लिखा हुआ है, C two transpose into C one, ये भी जीरो बन जाएगा और ये पूरा पोर्शन भी जीरो। इसमें y ट्रांसपोज इंटू y मतलब C two transpose into C two, same use करते हैं तो वन आता है, तो ये वन हुआ, तो ये बाकी बचा y y ट्रांसपोज। और अगर ध्यान दो तो पूरा क्यू ही बच गया फिर से, तो हो गया प्रूव कि क्यू स्क्वायर जो है वो क्यू ही है। तो B option, sorry C option जो है वो सही है, ए ऑप्शन गलत हो गई थी। डी ऑप्शन भी कर लेते हैं। डी में उसने लिखा है कि आप क्यू को जेड से मल्टीप्लाई करोगे तो जेड ही आएगा, और जेड क्या है, जेड ये कॉलम है, कोई रैंडम वेक्टर नहीं है, कॉलम है इसका। तो मैं करता हूं क्यू को जेड से मल्टीप्लाई, तो क्यू को जेड से मल्टीप्लाई करें तो क्यू तो ये था x x transpose plus y y transpose, और मल्टीप्लाई करते हैं जेड से, तो x x transpose into z plus y y transpose into z. तो फिर से देखो जरा ये क्या लिखा हुआ है, C one transpose into C three, तो वन और थ्री अलग अलग है इसलिए ये पोर्शन बनेगा जीरो, और जीरो को किसी से भी मल्टीप्लाई करूंगा तो आएगा जीरो। और इधर भी C two transpose into C three, ये भी जीरो आएगा, तो ओवरऑल आया जीरो। तो हम देखते हैं कि क्यू जेड जो है वो जीरो आता है, ना कि जेड आता है। डी ऑप्शन में क्या लिखा है कि क्यू जेड जेड आएगा, पर नहीं, वो जीरो आएगा, और जेड जीरो नहीं है क्योंकि ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है ना, तो कोई भी कॉलम जीरो नहीं हो सकता। तो हमने ये भी देखा कि डी ऑप्शन भी गलत है। और देखो अगर डी गलत है, डी में हमने निकाला कि क्यू इंटू जेड जीरो आ रहा है और बी ऑप्शन में बोल रहे हैं कि क्यू एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, तो अगर वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स है तो क्यू जेड तो जेड आना चाहिए। आइडेंटिटी मैट्रिक्स क्या करता है, उसको आप किसी से भी मल्टीप्लाई करो वापस वही एलिमेंट आ जाता है। तो अगर ये आइडेंटिटी एलिमेंट है तो क्यू जेड जेड आना चाहिए, पर वो तो नहीं आ रहा, इसका मतलब वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी नहीं है। तो डी के प्रूव होने से सी, बी भी अपने आप प्रूव हो गया कि बी में भी गलत लिखा हुआ है, सिर्फ सी ऑप्शन सही है, बाकी तीनों ऑप्शन गलत हैं। तो वो वाला रिजल्ट यूज हुआ है। कौन सा रिजल्ट? कि कॉलम के ट्रांसपोज को किसी कॉलम से मल्टीप्लाई करते हो तो या तो जीरो आता है या वन आता है। एक क्वेश्चन तो ये JAM 2000, अच्छा बड़ा क्वेश्चन था शायद ये, ज्यादा मार्क्स वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये JAM वो 18 का था, ये 2019 का है। इसमें उन्होंने क्या बोला है, उन्होंने एक मैट्रिक्स दिया है पर पूरा नहीं दिया है, कुछ एंट्रीज में ए बी सी डी लिख दी है, पर बोलता है कि ये जो मैट्रिक्स है ये एक ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है, वो भी रियल ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है। कह रहा आप बताओ फिर A square plus B square plus C square plus D square क्या होगा। और ए बी सी डी क्या है, मैट्रिक्स के अंदर ही कुछ एंट्रीज हैं, हमें इनको ढूंढना है और इनके स्क्वायर का सम निकालना है। ठीक है, रिजल्ट रिकॉल करो फिर से ही कि हमें ये पता है कि अगर मैं पहले कॉलम को, पहले कॉलम के ट्रांसपोज को पहले कॉलम से ही मल्टीप्लाई करूंगा तो वन आएगा। अब पहले कॉलम का ट्रांसपोज क्या है, under root five by three two by three A, इसको इसी के ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई करो तो देखो कुछ नहीं होता है, इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर और इसका, तो एंट्रीज का स्क्वायर होके ही ऐड हो जाती हैं। तो रूट फाइव बाई थ्री का स्क्वायर क्या होगा, five by nine plus two by three का स्क्वायर क्या होगा, four by nine plus A square. और मुझे पता है ये आना वन चाहिए क्योंकि हमें गिवन है ये एक ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है। तो five by nine plus four by nine तो हो गया वन, है ना, नाइन बाई नाइन वन, और वन से वन कैंसिल होके हमें मिला कि आपका जो ए स्क्वायर है वो जीरो होगा। चलिए ए स्क्वायर पता लग गया। अब जैसे मैंने कॉलम वन पे किया है, कॉलम टू भी तो ये काम करेगा, मतलब कॉलम टू को भी कॉलम टू से प्रोडक्ट करके ऐड करोगे अगर तो वन आएगा। कर लो इसको भी, इसका square four by nine five by nine plus B square आना वन चाहिए, आया four by nine plus five by nine plus B square, या आया वन प्लस बी स्क्वायर पर आना वन चाहिए, तो यहां से भी हमें मिला कि आपका बी स्क्वायर जो है वो भी जीरो ही है। ए स्क्वायर भी जीरो आ गया, बी स्क्वायर भी जीरो आ गया। अब यही काम आप थर्ड कॉलम पे भी कर लो।
वो क्या होगा, C square plus D square plus one, है ना। एंट्रीज का स्क्वायर होके वो ऐड ही हो जाती हैं। C square plus D square plus one आना वन चाहिए, तो वन से वन कैंसिल, हमें मिला कि C square plus D square भी जीरो है, मतलब ए स्क्वायर भी जीरो, बी स्क्वायर भी zero, C square plus D square भी जीरो, और ये क्या लिखा हुआ है, A square plus B square plus C square plus D square, जिसमें से ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, वो भी जीरो है, तो ओवरऑल क्या आया, जीरो। मतलब इसका आंसर है जीरो। ये क्वेश्चन भी हो गया, ये भी टू मार्क्स का था शायद, पर सिंपल ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स की वो प्रॉपर्टीज ही बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है, उन्हीं से ही हो जाता है क्वेश्चन। अच्छा ऐसे आप थोड़ी कर पाओगे अगर कुछ रैंडम सोचने लग गए तो। आप डेफिनेशन लगाओ कि इसके ट्रांसपोज को इसी से प्रोडक्ट करूंगा तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा, पर वो डेफिनेशन में कितना प्रोडक्ट करना पड़ेगा आपको। यहाँ पे वो इतने जो प्रोडक्ट है ना, नाइन प्रोडक्ट्स होंगे, हर कॉलम को हर कॉलम से मल्टीप्लाई करो नाइन टाइम्स, उन नाइन टाइम्स प्रोडक्ट में से हमारे काम के ये तीन थे, उन्हीं से सीधा सीधा काम चल गया। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, ये भी, ये 2020, ये पिछली बार ही आया क्वेश्चन कि उसने बोला है for real constants A and B, ये जो मैट्रिक्स है one by root two, one by root two A and B, ये एक ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है। उसने बोला ये एक ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है, तो बताओ नीचे वाली ऑप्शंस में से कौन सी, और कुछ नहीं बोला, बस ये ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है ये बोला। तो क्या इसको कुछ और बोलने की जरूरत भी है? क्या करोगे, दो क्रॉस दो का मैट्रिक्स है, और मैंने बताया था पीछे अभी कि जो भी दो क्रॉस दो के ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होते हैं वो कैसे होते हैं, वो ऐसे ही कुछ ना कुछ होते हैं, या तो ऐसे या ऐसे, हालांकि दोनों एक जैसे ही हैं, कोई फर्क नहीं है, बस यहाँ पे माइनस साइन इधर है, यहाँ पे साइन उधर है, उसमें भी कोई फर्क नहीं है, बट स्टिल क्या सीखा हमने कि ये दोनों एंट्री सेम होती हैं और ये एक दूसरे के नेगेटिव होते हैं, पर उसने तो हमें ये दो एंट्रीज दे दी हैं और हमने क्या सीखा है कि ये दोनों एंट्रीज सेम होती हैं और ये एक दूसरे के नेगेटिव होते हैं। तो हमें क्या मिला, as M must be of the form of the form cos theta sin theta minus sin theta cos theta।
ऐसा ही कुछ होना चाहिए। दिस दस ए जो है वो वन बाय रूट टू ही होगा विद माइनस साइन, क्योंकि उधर पॉजिटिव है। बी जो है वो वन बाय रूट टू ही होगा। तो ए और बी तो पता लग गया। और देखो सारी ऑप्शन, तीन ऑप्शंस में तो ए बी की ही बात कर रहा है वो। पहली ऑप्शन वो बोलता है ए प्लस बी जीरो आएगा, तो आप देख लो ए प्लस बी नेगेटिव है एक दूसरे के, हाँ जीरो आएगा, तो ए ऑप्शन तो सही है। बी ऑप्शन वो बोलता है कि जब बी है वो under root one minus A square है। आप under root one minus A square find करो, वन माइनस ए स्क्वायर क्या आएगा इसका स्क्वायर, वन बाय टू आया, वन बाय टू का रूट, इसको हम लिखते हैं plus minus one by root two, है ना। दो चॉइसेस आई, पर बी तो हमेशा ही वन बाय रूट टू है ना, वो minus one by root two नहीं है कभी भी। तो ये ऑप्शन सही नहीं है क्योंकि यहाँ पे ये रिलेशन हमेशा काम नहीं करता, ये सिर्फ तभी काम करता है अगर आपका ए पॉजिटिव कंफर्म हो जाए तो, ठीक है। तो ये गलत हुआ। सी में लिखा है कि a into B minus one by two आएगा, आप प्रोडक्ट करो ए इंटू बी तो one by two with minus sign, C option भी सही लिखी हुई है। डी ऑप्शन में बोल रहा है कि मैट्रिक्स का स्क्वायर करूंगा तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा, ठीक है। मान लो मान लो मैट्रिक्स का स्क्वायर कर रहा हूं तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ रहा है। अब मैं क्या करता हूं, इसको इनवर्स से मल्टीप्लाई कर देता हूं, है ना। ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स हमेशा इन्वर्टिबल होते हैं तो हम इनवर्स से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो आया मैट्रिक्स का इनवर्स ही मैट्रिक्स है क्योंकि उसका स्क्वायर आइडेंटिटी आ रहा है। पर मुझे तो पता है कि मैट्रिक्स का ट्रांसपोज उसका इनवर्स है, क्यों? क्योंकि वो एक ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है। तो इससे हमें क्या मिला कि मैट्रिक्स और उसका ट्रांसपोज सेम है, पर मैट्रिक्स और उसका ट्रांसपोज तो सेम है ही नहीं। मैट्रिक्स तो ये है one by root two, one by root two, minus one by root two. ये मैट्रिक्स सिमेट्रिक मैट्रिक्स थोड़ी ना है, इसका ट्रांसपोज ये खुद नहीं है। तो यहाँ पे कंट्राडिक्शन आ गई है। किस बात पे कंट्राडिक्शन आई? जो हमने खुद माना, हमने मान लिया था कि मान लो एम स्क्वायर आई है, इसका मतलब एम स्क्वायर आई नहीं है। चाहो तो आप ऐसे कर लो, अदरवाइज आपके पास एम दे ही रखा है, आप इसका स्क्वायर करके देख लो आइडेंटिटी आता है या नहीं आता। तो आइडेंटिटी नहीं आता है। तो ये क्वेश्चन भी कुछ उन्हीं प्रॉपर्टी से ही हो गया। तो ये था कि ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स को लेके जो भी क्वेश्चंस है ना, वो यूजली हमने ये रिजल्ट्स किए हैं। देखो इन रिजल्ट्स का मतलब क्या है कि जब भी एग्जाम में ऑर्थोगोनल वर्ड दिखे, साथ के साथ दिमाग में ये पांच छह रिजल्ट तो ऐसे के ऐसे ही आ जाने चाहिए कि ऑर्थोगोनल है, इसका मतलब ट्रेस जो है वो माइनस एन और एन के बीच में होगा, जो डिटर्मिनेंट है उसका मोड वन होगा, अगर रियल है तो डिटर्मिनेंट वन या माइनस वन होगा। ये साथ के साथ दिमाग में आना चाहिए। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि जरूर यूज होगा, पर दिमाग में तो आ जाना चाहिए ना, पता नहीं क्या यूज हो जाए। दो क्रॉस दो का ऑर्थोगोनल है तो पक्का इन्हीं में से कोई होगा, और फिर ये सबसे बड़ा रिजल्ट कि कॉलम्स के ट्रांसपोज को कॉलम से ही मल्टीप्लाई करते हो तो या तो ज़ीरो आता है या वन आता है। जब सेम कॉलम यूज़ करते हो तो वन आता है, जब अलग अलग कॉलम यूज़ करते हो तो ज़ीरो आता है। ठीक है, तो फिलहाल तो यही ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स का आप देखो और पिछले क्वेश्चन ढूंढने की कोशिश करो, 2018 से पीछे जाओ और देखो कौन से क्वेश्चन है जो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स पे बेस्ड हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं कोई और छोटे से टॉपिक के साथ जिससे क्वेश्चन हो जाएं। बाय।